आज लखनो सूपर जाइंट्स का मुकाबला चैनली सूपर किंग्स के सामने है लखनो सूपर जाइंट्स अपने घर पर तील लगातार मुकाबले हार चुकी है यह चौथा उनके घर पर मुकाबला है आज चैनली सूपर किंग्स का करेंगे सामना मायर्स ने भी अल्रेडी काफी अच्छा धूम मचा चुकी है कमाल लाजबाब राहूल 111 मकाबले 326 रंस श्ट्राइक रेड़ 149 दीपक चार इनके सामने दीपक चार पहली गेंद थोड़ी छोटी गेंद डाली थी बैक फूटी पंच किया सीधा दीपक चार चौती गेंद और ये सीधा मार वैठे तुसार्देस पाणने के गोदी में ये बड़ी सफलता है चैने सपर किंग्स को कमाल लाजबाब राहूल आज चले न बड़ी सफलता ये नहीं महिस तीछरा में पकड़ा था क्या जीरो पर आउट मार्कस स्टॉन नस ने नियाने मकाबले 1744 रंस हैं इस बार गिरने के बाद अंदर आई थी गेन इसके लिए तया हूल अच्छा शौट शांदार फुट वर्क खड़े खड़े ओन दर आईज बाउंसर हवा में शौट ये कायल मेयर्स का इस बार सीधा इस बार फ्रंट फोट पर पर नतीजा वही एक और चौका यहां पर बैक तु बैक दो बाउंडरीज अब बार इसकी टिम टेमा हट भी स्टार्ट हो चुकी है फिलाल और ये किनारा लगा है साइज बारी किनारा लगा है और मार्कस टॉनस ने कोई आवाज नी सुनी घोनी ने आवाज नी है रेवियो भी लिए डी आर इस थोनी रेवियो सिस्टम अब काम कर गया लगनों के लिए ये एक चमतकार चन्ले के लिए ये थोड़ा सा अब क्या बोलें उसको एक बड़ी सफलता तो सारदेश पांड़े के ये इस पैल म और फुलर छे रन के इसके लिए बोल रहे दें फिर से ये पुल शॉट फिर से गेंद बाहर थी ये स्लोवर वान और फिर से गैब डूंडा यहाँ पर फिर से वही छोटी गेंड डाली फिर से गैब मिला अच्छा शॉट यहाँ पर बहुत कटिन था और के समाप्ती होने वाली है पर उसके पहले शॉट लगाया यहाँ पर अब बारिस भी स्टार्ट हो चुकिए इसका मतलब रविन जडेजा का यह ओवर हो चुका है समाप्त और एंपार बार्चीत करते हो इसका मतलब थोड़ा सा यहाँ पर खेल को रोका जाएगा बारिस की यहाँ पर समाप्ती के बाद ही यह मैच स्टार्ट किया जाएगा अब साइद ओवरकम किये जा सकते हैं प्लियर्स अब जाते हुए पविलियन की और उमीद है कि यह बारिस ज़्यादा दे तक ना हो और ज़्यादा भी बारिस ना हो क्योंकि मैच में बाद आए सूतरों के बकाबले यहाँ पर जो ख़वार आये हुआ यह कि साथ ओवर्स का यह अब मैच कर दिया गया है दस ओवर्स नहीं होंगे और यह बारिस के बाद की पहली गेंद वो तारा बना दी आकास की गेंद को वाउ एक बार फिर से कायल मेर्स इनके सब कायल है कुझ इस तरह का गया है पार फ्ले चेंद नहीं सूपर किंग्स के लिए और बच से बत्तर हो गया है मंजर और यह पचास कायल मायर्स के फास्टिस फिफ्टी है यह इस गेंद को भी भूलना पड़ेगा आहां बिलकुल भूल जाईए यह नहीं आएगी वापिस यह गेंद ऊपर दो बहुत गई है और बहुत दूर भी गई है यह देखे एक और बड़ा शॉट यह और यह चैनल पर यह अब तो खिलवार की बारी है खेल तो पहले खाताब हो चुका है यह बहतर गेंद जरूर थी लेकिन शॉट उससे भी बहतरी तो अब लगनों की पारी जो है एक सो नौर अरंस पर कर दी गई है समाप्त पूरे साथ ओवर्स के अंदर यह ओवर कम हुए हैं तो फिर यह चैनल के लिए थुड़ी समस्या है और समस्या का समाधान है रुतराज गाइक वार्ड अर्टिस मैच इस साथ सू पैंसर ट्रंस यह अच्छा है और डेवन कॉनवे इनके बारे में क्या ही बताने इनके चर्चे तो आप सुनी रहे हैं हर एक मैच में जब जब चैनल नहीं खिलाफ मैच है तब तक ही अच्छा प्रदसन कर रहे हैं घिंदवाज मार्क बोड देखा पिच अच्छी है तो मार्क बड़ को ला लिया है पहली गिंद यह यह स्टैंड्स में गई है चेस रुआत और इस बार डेवन कॉनवे इनको तो आप रोकी ही नहीं सकते कितनी दिर रोक लोगे इनको यह फिर से खराब लेंथ उसी जगह पर हाव वाली और उसको बिलकुल भी नहीं छोड़ेंगे यह कदमों का इस्तमाल डेवन कॉनवे पूरी तरीके से मारकस टॉनेस पर हावी और यह चौथा चक्का इस तुबर का व्याक टू बैक पहले चौकों की हैट्रिक फिर चार चौके लगाता रहा है च्छा सोट सथी की और कर रन भाग लिया डिरेक्ट अलग गई है डिरेक्ट यह जाना इस पूरे मसले पर थड़ेंपायर यह देख रहे हैं जब तक ड्राइब लगा तब साइथ हवा में थे यह रिवर्स में करके जाएगा जी विल्कुल हवा में थे पहुंच नहीं पाए बैठ हवा में रह गया और इसका मतलब बड़े सब्दों में लिखा जाएगा ओ यू पॉइंट ओ सो देखने को मिला सीजन वाओ वर्यतुराज यह पूरा सौफ कर रहे हैं इस एक और चौकाज दसफर पहुंच गए यह जिंग क्या यह ना और यह जॉस पड़लर की तरह कोछ यहां पर स्कुप साल लगाया चार बटोरा पहली गेंद पर यॉर्कर गेंद उस सुइंग कर रही थी लेकिन इधार रुतुराज कि एक और अचा सौट यह फ्लाट है यह फास्ट भी यह फ्यूरियस भी है कज मकर अस्तमाल अपील इतनी जोड़दार है साइज विस्वास का मैं मुझे लगता है और राहुल ने रिव्यू लिया है क्योंकि बहुत बड़ फिल्डर उधर हैं भी नहीं यह कि धर को लगाया सौट मारना कहीं चाहते थे गई कहीं और रुतुराज फिर भी खाते में चार रंग के अच्छा सौट यहां पर भी और उधर भी कोई थर्ड मैंवर फ्लाइडी मौजूद नहीं तो फिर चौका मिल जाएगा कजम कस्तमा आजूइंग क्या वाओ वाओ क्या शॉट और कमाल का यह शॉट लगाया यह देखिए एक बाद फिर से यह स्कूप की प्रैक्टिस करकर आए थे मुझे लगता है और यह छे रंस कुनाल पंडे आये हैं एक फिर से स्कूप की को से भारी किनार और आउप फोगा जब यह व स्कूप के राने के खाते में 25 रंस तेरा गेंदों के अंदर बना इस्ट्राइक डिक सुबानवे का यह देखने योग रहा और बिल्कुल स्कूप लगा या एज लगा और उदर कोई कल्ती भी नहीं कि उदर फिल्डन मार्क बोड़ते अंबती राइड इंपक्ट पिलर के गर्डिया इंपक्ट डाल पाएंगे चेंदे 26 रंस पहली गेंद काल में अर्सकी और यह स्टैंड लेवा दूसरी गेंद यह भी स्टैंड में केल में भी जीवित है चैननाई सूपर किंग्स और तीन गेंदे बारह रंस क्या गेंस यह देखिए यह देखिए यह देखते गेंद को मुकाबला अब चैनने एक तरफ जाता हुगा दो गेंद्े छे रंस खेल शमाप्त इस गेंद पर खेल समाप्त हो चुका है तरहैं आज चैनने चैनने अब ती राइड उप आए हम बती राइड उच्छाय तीं जे लगाये और चैननाई को विज़ाई बनाया एक बार फिट से आठ फिकट से चैननाई सुबर केंग्स ने भारी बड़े टोटल को चेज किया है सक्सेस्फुल ये किर्केट इत्यास को सबसे सफल सक्सेस्फुल चेज रहा है ये मैंन अब दबेच रुतराज गायखवाड आंते तक टिके रहे और एक अच्छी इनिंग खेली मैच बिनिंग विच इनिंग खेली बैसे आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं